गुरु हरिराय साहब जी संगत में वचन कर रहे हैं कि जो गुरु का दसवंद निकालते हैं, लंगर में देते हैं, गुरु के लंगर में, उनके घर में से खोट, दुख, कलेश और रोग भी निकल जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
एक आदमी खड़ा हो गया हाथ जोड़कर, पातशाह मैं बहुत गरीब हूँ, बहुत गरीब हूँ, मैं कैसे दसवंद निकालूं? तो देने में भी शर्म आती, इतना सा जाके गुरुद्वारे में दें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
उस वक्त धर्मशाल होती थी, धर्मशाल में इतना सा जाकर दें अच्छा नहीं लगता। तो गुरु हरिराय साहब जी ने पूछा कि भाई कितनी रोटी खाते हो? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
साथ में गुरु नानक गुरु हरिराय साहब जी ने उस सिख से पूछा, भाई कितनी रोटी खाते हो? तो कहने लगा चार। कहने लगे तीन खाया कर, तीन खाया कर, एक दान कर दिया कर। वो कहने लगा एक रोटी से क्या होगा? गुरु हरिराय साहब जी कहने लगे तेरी ये एक रोटी दान की हुई आगे चलकर तुझे हजारों रोटियां बांटने वाला बना देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक। धन गुरु नानक।
गुरु हरिराय साहब जी के वचन है कि चार खाता है, तीन खा ले, एक दान कर दे, आगे चलकर हजार रोटियां दान करने वाला बन जाएगा तू, ये तेरी एक रोटी इतनी बरकत ले आएगी। तब एक और सिख खड़ा हो गया हाथ जोड़कर, पातशाह मुझे भूख चार रोटियों की होती है, मैं बहुत गरीब हूँ, पर मिलती खाने को केवल दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
तो मैं कैसे दान करूं? आप कहते हो भवसागर से पार होना है तो दसवंद निकालो, मेरा भला नहीं होगा, मैं गरीब हूं, मैं दो रोटी खाता हूं, भूख चार की है, मैं क्या दान करूं? तो गुरु हरिराय साहब जी कहने लगे तेरी घरवाली आई है? कहने लगे हाँ संगत में बैठी है। गुरु साहब जी ने इशारा किया, घरवाली सामने आ गई। कहने लगे जब रोटी पकाती हो ना बेटा, गुरु हरिराय साहब जी कह रहे हैं, जब भोजन पकाते हो एक चुटकी आटा केवल निकाल कर एक कटोरी में डाल दिया करो, एक चुटकी, और जब वो कटोरी भर जाए तो जहाँ गुरु का लंगर बनता है वहां पर जाकर डाल आया करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
तो उस गरीब सिख ने हाथ जोड़कर विनती की, पातशाह एक चुटकी से क्या होगा, एक रोटी तो बात समझ में आती है, एक चुटकी से क्या होगा? तो गुरु हरिराय साहब जी ने संगत में घटना सुनाई साध संगत जी। कहने लगे एक गरीब किसान, छोटा सा धरती का टुकड़ा है जिसके पास मुश्किल से खाने को रोटी बनती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
छोटा सा टुकड़ा है कि अपने घर के लिए थोड़ा सा अनाज बो लेता है, बस झोंपड़ी है टूटी फूटी, वहां पर वो अनाज इकट्ठा करके रखता है, पूरा साल उसी से काम चलाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
और दिन में केवल एक बार भोजन मिलता है उसे, रात को पूरा दिन उसे भूखे रहना पड़ता है, क्योंकि दो वक्त खाएगा तो भोजन वो अनाज खत्म हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
कहने लगे उसी घर में छत पर, टूटी हुई छत पर एक चिड़िया का जोड़ा रहता है, चिड़िया का जोड़ा। उन्होंने आपस में विचार किया कि ये इतना गरीब है, हम इस इसके अनाज में से अनाज खाते हैं रोज़, क्यों ना इसका कुछ भला कर दें, ये तो मूर्ख है, इसे पता नहीं अपना भला करना कैसे है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
तो उन्होंने आपस में फैसला किया, चिड़िया और उसके चिड़े ने, कि रोज़ दो दाने तू, दो दाने मैं उठाकर चार दाने लंगर में डालाया करेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
चार दाने गुरु के लंगर में डालाया करेंगे रोज़। उस चिड़िया के जोड़े ने चार दाने उठाकर लंगर में डालने शुरू किए गुरु के लंगर में। क्या हुआ साध संगत, गुरु हरिराय साहब जी सुना रहे हैं एक घटना कि कुछ ही समय में बरकत पड़नी शुरू हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
असल में हमें ना सारी शिक्षाएं उल्टी दी गई हैं। हम जिस समाज में रहते हैं वहाँ पर सिखाया गया कि लूट लो, दो नहीं किसी को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
जहाँ बस चलता है ले लो। पर एक बात बहुत ध्यान से समझ लेना साध संगत जी, सिंपल सी ये कानून है, कुदरत का नियम है। जो चाहिए आपको, जो आपको चाहिए आपको नहीं मिल रहा, वो बांट दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
हजारों लाखों गुना होकर मिलता है। जो चाहिए वो बांट दो। गाली चाहिए गाली दे दो किसी को, आगे से चार गालियां मिलेंगी। आज किसी से जबरदस्ती, किसी से बदसलूकी कर लो, कई गुना होकर तुम्हारे साथ होगी। बीजे बिख मंगे अमृत। आज हम किसी के साथ बुरा करें और सोचे हमारे साथ अच्छा होगा, नहीं हो सकता। ये बाणी कहती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
जो चाहिए वो बांट दो। सुख चाहिए सुख बांटो। जिस प्रकार का सलूक आप चाहते हो कि लोग आपके साथ करें, वैसा सलूक आपको दूसरों के साथ करना होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
बीज बोते हैं हम, हर एक एक सेकंड में हमारा बीज बोया जाता है, और बीज का फल बीज नहीं होता, पेड़ होता है करोड़ों फल के साथ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
हजारों लाखों करोड़ों गुना होकर वो फल मिलता है, चाहे वो बुरा हो चाहे वो नेक हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
पर शर्त है इसमें एक, बीज धरती के अंदर चला जाए, जो बाहर दिख गया वो तो चिड़िया खा जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
जो धरती के भीतर गया वही फल देता है। अगर दान करो तो उस प्रकार से कि दायां हाथ करे बाएं को भी पता ना चले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
कई लोग इस उम्मीद से करते कि हमारे नाम लिखे जाएं, फिर नाम ही होगा, बीज बाहर आ गया, फल नहीं बनेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
बरकत पड़नी शुरू हो गई उस किसान के घर में। अब जिस चीज़ में हाथ डालता है, मिट्टी में हाथ डालता है, सोना हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
इतनी कमाई होने लगी, इतनी ज़मीनें खरीद ली उसने कि उसने अपनी झोंपड़ी तुड़वा कर हवेली बना ली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
अब झोंपड़ी टूटी तो वो चिड़िया का घोंसला भी टूट गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
उस अनजान किसान को ये नहीं पता था कि बरकत पड़ कहाँ से रही है। वो चार दाने जो जाते थे लंगर में, उससे झोंपड़ी सी हवेली खड़ी हो गई। चिड़िया का घोंसला टूट गया। वो बाहर पेड़ पर बैठे हैं, आपस में विचार करें ये अच्छा भला किया हमने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
पर कुछ नहीं कहा। ये सच्ची घटना दास सुना रहे, गुरु हरराय साहब जी अपने मुखारबिंद से सुनाते हैं। और संत बाबा ईश्वर सिंह जी राणा साहब वाले इस घटना को बार बार संगत में सुनाया करते थे, बार बार, क्योंकि इसमें शिक्षाएं बहुत है। और दूसरी शिक्षा सीख देखिए।